हमारी आँखें हमारे शरीर का एक महत्वपूर्ण अंग है। ये हमारे देखने में मदद करता है, इसलिए इसके बिना जीवन की कल्पना करना तक हमारे लिए मुश्किल होता है। नमस्कार, मैं अदिति फौजदार, आप देख रहे हैं हमारे साथ हमारा हेल्थ सेगमेंट सेहतनामा। आज हम बात कर रहे हैं Eye Disease Symptoms के बारे में। आँखें हमारे शरीर के सबसे अहम और संवेदनशील अंगों में से एक हैं। हमारे सेंस ऑर्गन में से एक आँखें हैं जिसकी मदद से हम देख सकते हैं। यही वजह है कि इनके बिना अपने जीवन की कल्पना करना काफी मुश्किल होता है, इसलिए अपनी आँखों का खास ख्याल रखना बेहद जरूरी है। हालाँकि कई वजहों से हमारी आँखें विभिन्न समस्याओं का शिकार होने लगती हैं, जिससे कई लोग गंभीरता से नहीं लेते और इसकी वजह से ये समस्या गंभीर रूप ले लेती है। ऐसे में जरूरी है कि अपनी आँखों से जुड़ी समस्याओं के बारे में आपको जानना जरूरी है, इसकी वजह से आप पहचान कर सकें। हमारी आँखें कई समस्याओं का शिकार हो सकती हैं। चलिए अब जानते हैं ऐसे कुछ लक्षणों के बारे में जिसकी वजह से हमारी आँखों पर इफेक्ट पड़ सकता है। सबसे पहले अंडरलाइनिंग कंडीशन, उसके बाद मस्कुलर डिजनरेशन, इसके साथ ही retinal detachment, refractive errors, dry eye syndromes और कैटरेक्ट, इसके साथ ही ग्लोकोमिया और यहाँ तक कि मायोपिया भी शामिल है। चलिए अब जानते हैं कि इन लक्षणों से अपनी आँखों की जुड़ी बीमारी के बारे में कैसे पहचान कर सकते हैं। सबसे पहले आप आइरिसेस के रंग में बदलाव देखें तो आइरिसेस यानी कि आपकी आंख का रंग भाग में बदलाव नजर आने लगे तो ये किसी अंडरलाइनिंग स्वास्थ्य समस्या का संकेत हो सकता है। इसके साथ ही क्रॉस्ड आइज, क्रॉस्ड आइज आमतौर पर भेंगापना कहा जाता है। अक्सर बचपन में होती है ये बीमारी, हालाँकि यह कुछ एडल्ट्स में भी देख सकते हैं। इसके साथ ही आप विजन स्पॉट्स में काला धब्बा अगर आप देखते हैं तो विजन स्पॉट्स में आपके काले धब्बे नजर आने लगते हैं, तो इसे नजरअंदाज ना करें। ये कई गंभीर नेत्र स्थितियों का लक्षण भी हो सकता है। इसके साथ ही पास या दूर की चीजों में फोकस करने में मुश्किल, पास या दूर की वस्तु पर ध्यान केंद्रित करने में कठिनाई होती है तो आपको रिफ्रैक्टिव एरर का संकेत हो सकता है। इसके साथ ही डबल विजन, डबल विजन या डिप्लोमिया तब होता है जब आपको एक के बजाय दो छवियाँ नजर आती हैं। ये एक या दोनों आँखों में हो सकता है। इसके साथ ही खुजली या जलन के साथ सूखी आँखें, अपनी आँखों में लगातार सूखापन, खुजली या जलन होना dry eye syndrome का संकेत हो सकता है। आँखों से डिस्चार्ज होना या आँसू निकलना किसी संक्रमण और एलर्जी या ब्लैक टाइड एक्ट का संकेत भी हो सकता है। इसलिए अपनी आईज का ख्याल रखें और इसके साथ ही अच्छी हेल्दी डाइट को फॉलो कीजिए। आज के लिए बस इतना ही। ऐसे हेल्दी टिप्स के लिए बने रहिए हमारे चैनल the Nagari media के साथ। धन्यवाद।